दोस्तों, इंग्लैंड के खिलाफ भारतीय टीम की प्लेइंग इलेवन हुई घोषित। हार्दिक बने कप्तान, रोहित फिट नहीं, भारतीय टीम में शामिल हुए तीन भूखे शेर। स्वागत है दोस्तों आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल Cricket DekhoJi में। इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि T20worldcup का बेहद ही रोमांचक सेमीफाइनल मुकाबला भारत और इंग्लैंड के बीच खेला जाने वाला है। लेकिन इस बीच टीम इंडिया के लिए बड़ी दुखद खबर आई है, जहां दोस्तों क्या सच में अब कप्तान हार्दिक पांड्या बन चुके हैं? क्या टीम इंडिया में बड़े बदलाव हुए हैं और भारतीय टीम में कौन से दिग्गज खिलाड़ियों की वापसी हो रही है? पूरी खबर इस ब्रांड वीडियो में हम आपको बताएंगे। लेकिन उससे पहले दोस्तों आप हमें comment करके जरूर बताएं हार्दिक पांड्या और रोहित शर्मा में कौन सबसे बेहतरीन कप्तान है। तो चलिए दोस्तों बिना वक्त गवाए हम इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों t20worldcup का बेहद ही रोमांचक मुकाबला यानी कि सेमीफाइनल मुकाबला भारत और इंग्लैंड के बीच खेला जाने वाला है, जहां दोस्तों इन दोनों ही टीमों के बीच यह सेमीफाइनल मुकाबला 10 नवंबर 2022 को खेला जाएगा, जो कि दोस्तों एडिलेड के दी ओवल स्टेडियम पर खेला जाएगा। इस मैच की शुरुआत भारतीय समय अनुसार दोपहर एक बजकर तीस मिनट यानी कि डेढ़ बजे से होगी। जहां दोस्तों अगर आपको यह मैच टेलीविजन पर देखना है तो स्टार स्पोर्ट्स नेटवर्क पर देख सकते हो और मोबाइल पर देखना है तो हॉटस्टार एप्लीकेशन के जरिए से आप इस मैच का आनंद ले सकते हो। दोस्तों इस t20worldcup में भारतीय टीम का प्रदर्शन बाकी के 11 टीमों से बेहतरीन रहा। टीम इंडिया ने पॉइंट्स टेबल में अपना दबदबा कायम कर लिया था और नंबर एक पर रहकर खुद को भारतीय टीम ने पॉइंट्स टेबल में खत्म किया है। यानी कि दोस्तों टीम इंडिया का सबसे बेहतरीन प्रदर्शन रहा इस वर्ल्ड कप में। हालांकि दोस्तों इसका श्रेय भारतीय खिलाड़ियों को जाता है, जहां बल्लेबाजों को जाता है, गेंदबाजों को जाता है, लेकिन दोस्तों सबसे अधिक श्रेय कप्तान रोहित शर्मा को जाता है। जी हां दोस्तों, रोहित शर्मा ही ने भारतीय टीम के लिए काफी बेहतरीन कप्तानी की है, अहम फैसले लिए हैं दोस्तों, काफी बेहतरीन फैसले लिए हैं, जिसके बदौलत ही टीम इंडिया आज सेमीफाइनल में पहुंची है। अगर दोस्तों भारत को फाइनल में भी पहुंचना है तो रोहित का योगदान जरूरी है। लेकिन दोस्तों इसी बीच रोहित शर्मा के फिटनेस को लेकर बड़ी खबर आई है, जहां दोस्तों रोहित शर्मा नेट प्रैक्टिस के दौरान चोटिल हो गए हैं, जिसकी वजह से रोहित शर्मा के खेलने पर अभी भी संदेह बना हुआ है। ऐसे में दोस्तों अगर रोहित शर्मा नहीं खेलेंगे तो टीम इंडिया के लिए यह सबसे बड़ा नुकसान हो सकता है। अगर दोस्तों रोहित नहीं खेलेंगे तो उनकी जगह 100% हार्दिक पांड्या कप्तानी करते हुए नजर आएंगे। तो ऐसे में कहीं ना कहीं दोस्तों रोहित के ना खेलने के बाद टीम इंडिया में अचानक से बड़े बदलाव होंगे। आखिर ओपनिंग कौन करेगा, कौन से खिलाड़ियों की एंट्री होगी, कौन से खिलाड़ी बाहर होंगे, तो चलिए पूरे विस्तार से जान लेते हैं। सबसे पहले दोस्तों भारत के ओपनिंग बल्लेबाजी में बड़ा बदलाव होगा, जहां दोस्तों केएल राहुल के साथ ऋषभ पंत ओपनिंग बल्लेबाजी करते हुए नजर आ सकते हैं। जहां दोस्तों ऋषभ पंत ने पहले भी ओपनिंग बल्लेबाजी में काफी अच्छा प्रदर्शन किया है, इन्हें मौके तो मिले हैं, लेकिन दोस्तों ऋषभ पंत की जगह तो फिलहाल टीम इंडिया में नहीं बन रही थी, जिसकी वजह से वह बेंच पर बैठे थे। लेकिन पिछले मैच में जिम्बाब्वे के खिलाफ ऋषभ पंत प्लेइंग इलेवन में वापसी करते हुए नजर आए। हालांकि उनके बल्ले से कुछ खास रन देखने को नहीं मिले, लेकिन ऋषभ पंत जैसा धाकड़ खिलाड़ी पावर प्ले का भरपूर फायदा उठा सकता है, बड़े शॉट खेलकर टीम इंडिया के लिए अच्छी शुरुआत दिला सकता है। इसके अलावा केएल राहुल तो लगातार शानदार प्रदर्शन करते हुए नजर आ रहे हैं। पिछले दो मैचेस में राहुल ने लगातार दो अर्धशतक जड़े हैं।
राहुल का यह प्रदर्शन टीम इंडिया के लिए काफी खुशखबरी की बात है। और दोस्तों अगर टीम इंडिया को सेमीफाइनल में जीत हासिल करनी है रोहित के बिना, तो दोस्तों यहाँ पर ऋषभ पंत और केएल राहुल को भारत को एक बेहतरीन शुरुआत दिलानी होगी। इसके अलावा मध्यक्रम बल्लेबाजी में एक बार फिर से विराट कोहली और सूर्य कुमार यादव खेलते हुए नजर आएंगे, जहां दोस्तों इन दोनों ही खिलाड़ियों ने टीम इंडिया के मध्यक्रम बल्लेबाजी को बखूबी तरीके से ढंग से संभाला है। इन दोनों ही खिलाड़ियों के बल्ले से काफी रन निकले हैं, जहां विराट कोहली टूर्नामेंट में सबसे अधिक रन बनाने वाले खिलाड़ी हैं, तो वहीं पर सूर्य कुमार यादव इस साल टी ट्वेंटी क्रिकेट में सबसे अधिक रन बनाने वाले बल्लेबाज हैं। दोनों ही खिलाड़ियों ने टी ट्वेंटी क्रिकेट में अपना जलवा बरकरार रखा है। उम्मीद करते हैं कि सेमीफाइनल मैच में भी इंग्लैंड के खिलाफ धुआंधार प्रदर्शन करें। इसके अलावा नंबर पांच पर एक बार फिर से हार्दिक पांड्या खेलते हुए नजर आएंगे, जो कि बल्लेबाजी के साथ साथ गेंदबाजी में भी पूरा और भरपूर योगदान देते हुए नजर आएंगे। हालांकि दोस्तों हार्दिक का बल्ला कुछ दिनों से शांत नजर आ रहा है। पिछले मैचेस में हार्दिक पांड्या ने बल्ले से कुछ खास कमाल नहीं किया, लेकिन गेंदबाजी से हार्दिक पांड्या अपना सौ प्रतिशत योगदान देते हुए नजर आ रहे हैं। उम्मीद करते हैं कि दोस्तों बल्लेबाजी में भी निखार लाए। इसके अलावा नंबर छह पर भी दोस्तों दिनेश कार्तिक को मौका मिलेगा, क्योंकि एक खिलाड़ी बाहर हुआ रोहित, तो दोस्तों दिनेश कार्तिक की जगह यहां पर बनती है, जो कि दोस्तों फिनिशर के तौर पर खेलते हुए नजर आएगा। दिनेश कार्तिक आखिरी के पांच ओवर में ढाई सौ और तीन सौ के स्ट्राइक रेट के साथ बल्लेबाजी करने का मादा रखते हैं। हाल ही में आईपीएल के दौरान हमने देखा था, तो उम्मीद है कि दोस्तों धोनी जैसा दिनेश कार्तिक प्रदर्शन करे। इसके अलावा नंबर सात पर भी बड़ा बदलाव होगा, अक्षर पटेल के स्थान पर युजवेंद्र चहल को शामिल किया जाएगा, या फिर दोस्तों दीपक हुडा को भी मौका मिल सकता है, क्योंकि रोहित के जाने के बाद बल्लेबाजी थोड़ी सी कमजोर नजर आ सकती है। तो ऐसे में दीपक हुडा या फिर युजवेंद्र चहल, इन दोनों खिलाड़ियों में से किसी एक को मौका मिलेगा। अब दोस्तों डिपेंड करता है कि वह राहुल द्रविड़ किस खिलाड़ी को मौका देते हैं। हालांकि दोस्तों चहल को लेंगे तो दोस्तों लेग स्पिनर गेंदबाजों का इस t20worldcup में बोलबाला रहा है, तो चहल तो अपनी बेहतरीन गेंदबाजी से टीम इंडिया को जीत दिलाने की पूरी कोशिश कर सकते हैं। इसके अलावा दीपक हुडा को शामिल किया जाए और दीपक हुडा को बल्लेबाजी का मौका नहीं मिल पाया तो दोस्तों टीम इंडिया के लिए यह काफी नुकसानदेह साबित हो सकता है। तो ऐसे में मेरे ख्याल से चहल के साथ भारत को जाना होगा। इसके अलावा दोस्तों नंबर आठ पर स्पिन गेंदबाज के तौर पर अश्विन खेलते हुए नजर आएंगे, जो कि दोस्तों बल्लेबाजी में भी अपना अच्छा खासा योगदान दे लेते हैं। इस t20worldcup में अश्विन ने बल्ले और गेंद के साथ अच्छा खासा प्रदर्शन दिया है, जहां दोस्तों अश्विन ने अश्विन का अनुभव टीम इंडिया के लिए काफी ज्यादा मददगार साबित हुआ है। उम्मीद करते हैं कि सेमीफाइनल जैसे बड़े मुकाबले में अश्विन अपने अनुभव से टीम इंडिया के लिए मददगार साबित हो और फाइनल में पहुंचाने के लिए भी काफी मदद करे। इसके अलावा दोस्तों भारतीय टीम में तीन तेज गेंदबाज खेलते हुए नजर आएंगे और दोस्तों रोहित शर्मा तो ज्यादा बदलाव करने पर भरोसा नहीं रखते हैं। तो ऐसे में दोस्तों तीन तेज गेंदबाज अर्शदीप सिंह, मोहम्मद शमी और भुवनेश्वर कुमार खेलते हुए नजर आएंगे। इन तीनों ही गेंदबाजों ने इस t20worldcup में काफी बेहतरीन प्रदर्शन किया है, जिसकी बदौलत ही भारतीय टीम आज सेमीफाइनल में पहुंची है। इन तीनों ही गेंदबाजों ने हर मैच में विकेट हासिल किए हैं। हालांकि भुवनेश्वर कुमार विकेट हासिल करने के मामले में थोड़े से पीछे नजर आते हैं, लेकिन मोहम्मद शमी और अर्शदीप सिंह ने लगातार विकेट हासिल किए हैं। भुवनेश्वर कुमार ने पावर प्ले में बेहतरीन गेंदबाजी की है। उम्मीद करते हैं कि अपने लय को बरकरार रखे। जी हाँ दोस्तों, कुछ इस तरह से भारत की प्लेइंग इलेवन होगी और रोहित के ना होने की वजह से कई सारे बड़े बदलाव होंगे और देखने वाली बात होगी कि रोहित नहीं होगा तो कप्तानी हार्दिक पांड्या किस तरह के करते हैं। दोस्तों ऐसे में आपको क्या लगता है कि रोहित के बिना भारतीय टीम इस मैच को जीत पाएगी? उसका जवाब आप हमें comment करके जरूर दें। इस वीडियो को लाइक जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करें।